Hello guys, I am Sandeep Kumar Nagvanshi, welcome back to my channel Sandeep study centre. आज हम ऐसी जनजाति पे बात करने वाले हैं जो थोड़ा सा विलुप्त प्राय जनजाति है और भारत सरकार द्वारा जो घोषित छत्तीसगढ़ की विशेष पांच पिछड़ी जनजाति है। हालांकि छत्तीसगढ़ सरकार ने दो को अलग से किया है, पण्डो और भुंजिया, लेकिन भारत सरकार के द्वारा पांच जनजातियों को विशेष पिछड़ी जनजाति का दर्जा दिया है। तो इनमें से चार हमने पढ़ लिया है और फिर पांचवा लास्ट हम पढ़ने वाले हैं बिरहोर के बारे में। पिछले का चार आप तो जानते हैं, बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है। तो आज हम पढ़ने वाले हैं बिरहोर जनजाति पे। बहुत अच्छी जनजाति है, बस थोड़ा सा इनके बारे में यही है कि थोड़ा विलुप्त प्राय हैं। तो हम आज बात करने हैं बिरहोर पे, और आदत के अनुसार आपको पता ही है हम लोग फॉर्मेटिंग पे ही चलेंगे। तो सबसे पहले मैं इनके बारे में शाब्दिक अर्थ दूंगा आपको, या फिर यूँ कहे तो इंट्रोडक्शन ही होती है ये, इंट्रो की बात करेंगे हम लोग, वहीं पे इनके शाब्दिक अर्थ हो जाएगा और कुछ कुछ हम लोग इनके पहचान के बारे में या फिर इनके जो अलग से विशेषताएं हैं उन पर बात कर लेंगे। तो दूसरी चीज़ है संकेंद्रण, कि ये, ये, ये लोग रहते कहाँ पे हैं। और तीसरा चीज़ जीवन के बारे में बात करती ही हैं, आपको तो पता ही है। इंट्रोडक्शन की बात करें तो बिरहोर का अलग से अर्थ होता है। ये बिरहोर है, बिरहोर ध्यान से देखेंगे, बीर, बीर का अर्थ होता है जंगल अथवा झाड़ी। अच्छे से याद रखेंगे, जंगल या फिर इसी को बोलते हैं झाड़ी। आप लिखेंगे जंगल या फिर झाड़ी। वहीं पे होर, ठीक है, ये बीर है, उसके बाद होर है। होर का अर्थ होता है आदमी। तो इस प्रकार जंगल या फिर झाड़ी काटने वाला आदमी, वही क्या कहलाए, बिरहोर। अब पुरानी मान्यता एक और मिलती है, ये अनावश्यक स्टोरी हो जाएगा, उसको छोड़ते हैं, मैं कभी बताऊंगा। वो सृष्टि की रचना ब्रह्म जी ने की है, तो एक को हल दे दिया, एक को कुल्हाड़ी, ये बहुत कुछ थोड़ा सा वो है, इसको रख, रहने देते हैं। संकेंद्रण की हम बात करते हैं तो ये लोग रहते कहाँ कहाँ पे हैं, ये दो तीन चीज़ देखेंगे। एक कोरबा, रायगढ़, कोरबा, रायगढ़ और जसपुर, ये तीन जगह आप लिखेंगे। तो इनके इंट्रोडक्शन पे हमने बात कर ली है, बिरहोर, बिरहोर की बात कर ली, उनके शाब्दिक अर्थ पे हमने बात कर ली है और कौन होता है आपको पता ही है। संकेंद्रण आप देखेंगे, संकेंद्रण कोरबा, रायगढ़, जसपुर, थोड़ा सा मेंशन करके बताना चाहूँगा मैं, इसको अच्छे से देखेंगे। पूरा मैप नहीं बना रहा हूँ। फॉर एग्जाम्पल हम मान लेते हैं, जैसे कि हम लोग तो ऐसे मानते ही हैं, एक चीज़ देखेंगे। सबसे पहले इसको मान लें हम लोग सरगुजा संभाग है, दूसरा चीज़ मान लेते हैं ये बिलासपुर संभाग है। सर, सरगुजा संभाग के ये चीज़ आपका जसपुर वाला क्षेत्र आ जाता है, और फिर ये वाला चीज़ रायगढ़ का आ जाता है, और ये वाला चीज़ कोरबा का आ जाता है। इसके अतिरिक्त इसमें बहुत ज़िले हैं, उसको मैं मेंशन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि ज्योग्राफी की इंट्रोडक्टरी क्लास आएगी, मैप वाली भी आएगी, उसमें आप अच्छे समझेंगे। यहाँ पे उसको उस पर टाइम नहीं देना है, बस फिलहाल समझ के रखो। ये सरगुजा संभाग है तो लास्ट में आपका जसपुर पड़ जाता है, ये यहाँ पे कोरबा पड़ जाता है, तो फिर बिलासपुर यहाँ से बिलासपुर संभाग लग जाता है, उसके लास्ट में रायगढ़ पड़ जाता है। बस ये आप याद रखेंगे। तो ये तीनों जगह पे पाए जाते हैं बिरहोर। तो इनके संकेंद्रण भी हो गया। अब हम जीवन पे चलते हैं।
अच्छे से देखेंगे तो इनकी इंट्रोडक्शन में हमने बात कर ली है, इनके संकेंद्रण पे हमने बात कर ली है कि कहाँ कहाँ इन लोग पाए जाते हैं। अब इनके जीवन पे चलते हैं तो हम सबसे पहले आपको पता ही है सामाजिक जीवन, सांस्कृतिक जीवन और फिर धार्मिक को एक में पढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग आर्थिक जीवन पे चलते हैं। तो इसी के अंतर्गत एक फॉर्मेटिंग कर लेते हैं। सबसे पहले एक कुड़िया, एक वर्ड आएगा कुड़िया, इसको आपको लिखना है। एक कुड़िया भी बोलते हैं हम लोग जनरली, कुड़िया आएगा। फिर आपको विवाह पे चलना है, ठीक है। फिर यहाँ पे एक उपजाति पे चलना है, कुड़िया आएगा, फिर इनकी उपजाति पे चलेंगे या फिर इसको उपवर्ग भी हम कह सकते हैं। तो फिर विवाह पे चलेंगे और तीसरा चीज़ या इसके तीसरा चीज़ आ जाएगा बोली, फिर इनके कुड़िया हो जाएगा, उपजाति, विवाह, बोली हो जाएगा। फिर इनके धार्मिक जीवन पे चलेंगे हम लोग और फिर वन बाय वन जाति पंचायत भी एक है, चलते जाएंगे। और एक युवा गृह, यंग डार्मेट्री भी इनमें है, ठीक है। तो इस प्रकार कुड़िया, उपजाति, विवाह, बोली, धार्मिक जीवन पे चलेंगे, जाति पंचायत और फिर यंग डार्मेट्री पे यानी कि युवा गृह पे चलेंगे। तो अब एक एक करके हम लोग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले रहेगा आपका कुड़िया। देखिए जो बिरहोर जनजाति है, बिरहोर जनजाति है ये अन्य जनजातियों से अलग, अन्य जनजातियों से अलग जंगलों में अस्थायी निवास बनाकर रहना पसंद करती हैं, तो अलग रहती हैं ये, ठीक है। और ये कुड़िया बनाती हैं, मैं बता रहा हूँ क्या होता है। ये लकड़ी और घास फूस के, लिखेंगे इसको लकड़ी या घास फूस के एक झोपड़ी तैयार करती हैं अस्थायी निवास के लिए, उसे ही कुड़िया कहा जाता है। हमारे छत्तीसगढ़ वाले इसको जानते ही हैं, कुड़िया या फिर कुरिया जो बोलते हैं वही चीज़ है। तो ये चीज़ है, ये जो इन लोग जो है दूसरे जनजातियों से अलग रहना थोड़ा पसंद करते हैं। तो ये कुड़िया पे आपकी बात हो चुकी है। सेकंड सेकंड चीज़ जाते हैं आपका उपजाति, यहीं पे समझा दे रहा हूँ। उथलू, ये दो प्रकार के पाए जाते हैं, उथलू है और एक जगिस, याद रखेंगे उथलू है और जगिस। उथलू जनजाति एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ कंदमूल के कंदमूल संग्रहण में एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ अस्थायी जीवन व्यतीत करते हैं, यानी कि कभी यहाँ तो कभी वहाँ पे। तो उसी प्रकार जगिस की बात करते हैं तो ये स्थायी स्थायी बना के गांव में ही रहते हैं, ठीक। तो यही इसमें अंतर है, बेसिक डिफरेंस जो कि आपका उथलू और जगिस में है। तो उपजाति भी इस प्रकार खत्म होता है। विवाह की मैं बात करूं, इसमें सबसे रोल प्ले करता है जिसको धेड़ा या फिर इसको पुजारी भी कहते हैं, ठीक है, पुजारी। यानी कि बिरहोर जनजाति में, बिरहोर जनजाति में विवाह ढेढ़ा या फिर पुजारी संपन्न कराता है और इनमें जो विवाह है उसमें उढ़ेरिया, ठीक है, इनमें मुख्य विवाह उढ़ेरिया और गोलत, ये प्रचलित है। तो मैंने क्या कहा विवाह के बारे में, धेड़ा या फिर पुजारी ये बहुत रोल प्ले करता है। यही यही वो है, धेड़ा और पुजारी वही है जो कि बिरहोर जनजाति में विवाह संपन्न कराता है और प्रचलित है उढ़ेरे और गोलत विवाह। बस इतना लिखेंगे, इसमें आसपास नहीं करेंगे। और बोली की मैं बात करूं तो ये द्विभाषिक है, ये पहली ऐसी जनजाति है जो दो भाषा बोलती है। ये द्विभाषिक द्विभाषिक वाले जनजाति भी कहते हैं इसको, ठीक है। कौन कौन से बोलती है? एक है आपका मुंडा, मुंडा बोली बोलती है और साथ में छत्तीसगढ़ी बोली भी बोलती है, ठीक। तो दो चीज लिखेंगे, बोली में मुंडा और फिर छत्तीसगढ़ी, ये द्विभाषिक जनजाति, ये आप भूलेंगे नहीं। धार्मिक जीवन के अंतर्गत इनके प्रमुख देवता है सूर्य, इसके अतिरिक्त ये मरी माई और बूढ़ी माई, याद रखेंगे। धार्मिक जीवन के अंतर्गत बिरहोर के प्रमुख देवता है सूर्य। प्रत्येक के प्रमुख देवता भी पूछा जाता है, है ना, जैसे सभी जनजाति में हम बात करते आए हैं। उसी प्रकार बिरहोर के प्रमुख देवता सूर्य है, इसके अतिरिक्त ये मरी माई और बूढ़ी माई की भी पूजा करते हैं। तो ये चीज़ आपका धार्मिक जीवन हो गया। उसके बाद हम चलते हैं जाति पंचायत पे। ये कितने बार बताऊं, हर एक जनजातियों की अलग अलग जाति पंचायत होती है और जाति पंचायत के अलग अलग प्रमुख यानी कि प्रमुख होते हैं, उनका नाम अलग अलग हर एक जनजाति के लिए होती है। उसी प्रकार बिरहोर जनजाति की जो परंपरागत जाति पंचायत है उसके प्रमुख का नाम मालिक है, ठीक है, मालिक है, ये आपको याद रखना है। युवागिरी में भी बताया हूँ जो कि अविवाहित लड़के लड़कियाँ, इनका जो शिक्षा का केंद्र होता है, शुरुआती शिक्षा और फिर आपके संस्कृति के लिए शिक्षा शिक्षा लेते हैं इन लोग। समाज में क्या क्या काम करना है उसकी शिक्षा लेते हैं, उसके लिए युवा गृह होता है, यंग डायमेट्री। प्रत्येक जनजातियों का अलग अलग होता है और उनका नाम भी अलग अलग है। उसी प्रकार बिरहोर जनजाति की जो युवा गृह का नाम है उसे गीती ओना, गीती ओना, गीती ओना या फिर गीती ओरा कहा जाता है, ठीक है, यहाँ तक एकदम कंफर्म है। तो इस प्रकार हम खत्म किए हैं बिरहोर जनजाति के सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक जीवन पे। तो नेक्स्ट हम चलेंगे बिरहोर जनजाति के आर्थिक जीवन पे और फिर कुछ फैक्ट्स पे चलेंगे और इस प्रकार इसको हम लोग आज खत्म करेंगे। तो देखेंगे यहाँ पे आर्थिक जीवन, सबसे पहले आप देखोगे इसका स्थानांतरित कृषि ऐसे अलग से नहीं है, यही एक जनजाति है जो अलग अलग पाया जाता है। जैसे कि आप देखेंगे शिकार करना, इसको लिखेंगे शिकार करना, कंदमूल, कंदमूल एकत्रित करना और फिर वनोपज। ये पूछा जा सकता है आपको, ऐसा कौन सी जनजाति है जो जंगलों में वनोपज संग्रहण करती है, समझ रहे हो, तो वो कौन सी है? बिरहोर। तो बिरहोर शिकार करती है, कंदमूल एकत्रित करती है, वनोपज संग्रहण करती है, एक काम है। इसके अलावा अब एक बार मैं बांस का कमार जनजाति में बांस वाला बताया था कि बांस के सुंदर सामान बनाने के लिए कमार विख्यात हैं। उसी प्रकार वहीं पे मैं टोका भी था, बांस के सुंदर सामान यानी कि बांस की टोकरी, ऐसा कुछ मत लिखना बोल के, तो आज वही चीज़ आ गया है। आप देखेंगे बिरहोर जनजाति बांस, बांस की टोकरी, समझ रहे हो, बिरहोर जनजाति बांस की टोकरी बनाने का कार्य करती है। और इनका सेकंड है मोहलाइन छाल, इसको अच्छे से लिखेंगे मोहलाइन छाल। पहला बांस की टोकरी और दूसरा है मोहलाइन छाल की रस्सी बनाकर ये बेचते हैं। तो इस प्रकार इनका आर्थिक जीवन खत्म होता है। शिकार करते हैं, कंदमूल, कंदमूल एकत्रित करेंगे, वनोपज संग्रहण करते हैं, बांस की टोकरी बनाने का कार्य बिरहोर जनजाति करती है और फिर मोहलाइन छाल से रस्सी निकाल के यानी कि रस्सी बना के बेचने का कार्य भी बिरहोर जनजाति करती है। इस प्रकार इनके आर्थिक जीवन खत्म हो गया। तो इनके सामाजिक जीवन, सांस्कृतिक जीवन, धार्मिक जीवन और आर्थिक जीवन खत्म करने के बाद अब एक चीज़ पे चलते हैं, वो फैक्ट्स है, बस एक दो चीज़ आपको याद रखना है। बोली तो हमने पहले ही बता दिया है, जैसे फैक्ट में हम बोली लिखते आए हैं, इनकी बोली मुंडा और फिर एक छत्तीसगढ़ी। तो यहाँ पे दो ए, एक दो चीज़ लिखेंगे। सबसे पहले आप लिखेंगे एस सी रॉय, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। एस सी रॉय एक विद्वान है, एस सी रॉय एक विद्वान विद्वान है। जैसे कि हर एक जनजाति का बुक देखते आए हैं, उसी प्रकार एस सी रॉय ने बिरहोर जनजाति पर द बिरहोर की रचना की है। अब वहाँ पे ऐसे नहीं पूछेगा बिरहोर जनजाति पर द बिरहोर की रचना किसने की, ऐसा नहीं, डायरेक्ट पूछेगा द बिरहोर बुक की रचना किसने की है, तो आंसर क्या होगा, एस सी रॉय। इससे पहले भी हर एक चीज़ का बुक बताते आया हूँ। और दूसरा चीज़ है यहाँ पे आप या-, याद रखेंगे, एक ऐसी जनजाति है यानी कि विशेष पिछड़ी जनजाति में शामिल एक ऐसी जनजाति है जो कि एक विलुप्त प्राय है, यानी कि विलुप्त हो रही, थोड़ी सी दुखद है, इनकी संख्या कम हो रही है। तो इस प्रकार आज हम खत्म किए हैं बिरहोर जनजाति। अगले अब हम पण्डो भुंजिया पे चलेंगे।
और ये पण्डो और भुंजिया ये राज्य सरकार के द्वारा घोषित किया गया है दो हज़ार दो तीन में। इसकी पहली बात हमने फर्स्ट क्लास यानी कि विशेष पिछड़ी जनजाति के लिए जो पहली क्लास थी वहाँ पे बात कर ली है। तो अब हम बात करते हैं पण्डो, पण्डो जनजाति पे। तो सबसे पहले इसका संकेंद्रण रहेगा, कहाँ पे रहते हैं ये संकेंद्रण के मैं यहीं पे बात कर दूं। सबसे पहले आप लिखेंगे सूरजपुर, सूरजपुर, और वहीं पे आप लिखेंगे सरगुजा, सूरजपुर और सरगुजा। और इसके बाद इसके समाज और संस्कृति पे चलेंगे। ये छोटी जनजाति इसलिए जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, और जल्दी बताना है क्योंकि बहुत छोटी जनजाति है, तीन चार ही फैक्ट है। समाज और संस्कृति में सबसे पहले आप लिखेंगे उपजाति, पण्डो जनजाति की उपजाति। दो उपजातियां पाई जाती है, एक है सरगुजिया और दूसरा है उत्तरांश या फिर उत्तराह। पहला क्या कहा मैंने, सरगुजिया आप लिखेंगे, और दूसरा कहा मैंने उत्तराह, उत्तराह या फिर इसको उत्तरांश भी कहा जाता है। ठीक, तो ये रहा पण्डो जनजाति के बारे में संकेंद्रण, समाज और संस्कृति। और समाज और संस्कृति में एक फैक्ट और यहाँ पे लिखेंगे, इनके विवाह, और यही इंपॉर्टेंट है इनमें, ठीक है, इनको इनकी विवाह को लेकर इनमें क्या होता है देखिए।
विवाह। हमने दो तीन जनजाति में वधु मूल्य की बात करी है, यानी कि वर पक्ष के द्वारा वधु पक्ष को कुछ दिया जाता है, कुछ रकम दिया जाता है और चावल दाल जो भी है। तो देखेंगे इनमें सुख भरना, जैसे कि पहले हमने खर्ची की बात करी है तो सुख भरना, जैसे हमने खर्ची की बात करी है और वधु मूल्य की बात करी है, उसी प्रकार सुख भरना है एक, ठीक है, ये भी कुछ नहीं है, वधु मूल्य है। यानी कि पण्डो जनजाति में, पण्डो जनजाति में सुख भरना ये दिया जाता है, जिसमें चावल दाल तिल हल्दी गुड़ जो भी मैंने बताया है प्लस रकम होती है। अब एक चीज़ याद रखेंगे, इनमें विवाह तो सुख भरना के रूप में होती है, लेकिन यदि धनराशि की अभाव है, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, धनराशि की अभाव है यानी कि पैसा की उन, उनके पास कमी है, तो ये एक बर, बरोखी, बरोखी बोलते हैं इसको, बरोखी बिहाव करते हैं। ये होता क्या है बता रहा हूँ, बरोखी बिहाव। और ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यानी कि इम्पोर्टेंट फैक्ट यही है, यानी कि पण्डो जनजाति में जो पूछेगा तो इसी को पूछ सकता है, बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है, वो है बरोखी बिहाव। ये बरोखी बिहाव क्या होता है, पहले ही पता है धनराशि का अभाव है, यानी कि अच्छे से धूमधाम से तो होगा नहीं, तो बस इसमें सिर्फ यही होगा कि अंगूठी पहनाया जाएगा, अंगूठी पहनाया जाएगा और कपड़े देकर, अंगूठी पहनाकर कपड़े देकर यानी कि वधू को अपने घर ले जाया जाएगा, बस इसे बरोखी बिहाव कहते हैं। यानी कि इसमें क्या होता है, तेल हल्दी, तेल हल्दी, तेल हल्दी की रस्म नहीं होती है, बस ये है। तो इस प्रकार हम खत्म करते हैं पण्डो जनजाति। इसमें एक चीज और लिखेंगे, पेय पदार्थ। पेय पदार्थ ये ताड़ी का सेवन करते हैं। तो इस प्रकार आपका खत्म हो जाएगा पण्डो जनजाति। हमने संकेंद्रण की बात करी है, समाज और संस्कृति में विवाह की बात करी है, उपजातियां की बात करी है, विवाह में सुख भरना और फिर लास्टली ताड़ी यानी कि उनकी पेय पदार्थ यानी कि बेवरेज। ठीक, तो ये तो रहा इनके पण्डो जनजाति के बारे में। अब भुंजिया के बारे में हम बात कर लेते हैं। फिर आज विशेष पिछड़ी जनजाति की जो सात जनजाति है ये खत्म हो जाएगी। तो भुंजिया जनजाति में देखिए इसमें भी ज़्यादा कुछ नहीं है। सबसे पहले संकेंद्रण आप देख लीजिए, संकेंद्रण बस एक जिला आपको याद रखना है, गरियाबंद। गरियाबंद जिले में ये संकेंद्रण, इनका संकेंद्रण गरियाबंद जिले में है। उसके बाद समाज और संस्कृति आपको पता ही है, समाज और संस्कृति पे चलते हैं। समाज और संस्कृति में इसकी उपजातियों की बात होती है, उपजातियों पे बात होती है। इसकी भी दो उपजातियां हैं, बस एकदम अच्छे से याद रखेंगे, दो उपजातियां हैं। पहला चौखटिया, चौखाटिया हो गया चौखटिया, और दूसरा है आपका, पहला है चौखटिया, दूसरा है छिंदा, ठीक है छिंदा। तो पहला चौखटिया भुंजिया और दूसरा है छिंदा भुंजिया। परफेक्ट यहाँ तक। अब देखेंगे चौखटिया के बारे में, ठीक है, जो बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है इसमें जो कि बार बार पूछा जाता है, वही चौखटिया भुंजिया से निकल के आएगा। चौखटिया भुंजिया के बारे में देखिए क्या होता है। ये अपनी रसोई, चौखटिया भुंजिया जो है अपनी रसोई अलग बनाते हैं। चौखटिया भुंजिया अपनी रसोई अलग बनाते हैं और इस रसोई की जो पेंटिंग है, पेंटिंग लाल मिट्टी से करते हैं, लाल मिट्टी से करते हैं, बस ये याद रखेंगे। चौखटिया भुंजिया अपनी रसोई अलग बनाते हैं, लाल मिट्टी से उसकी पुताई करते हैं यानी कि पेंटिंग करते हैं। यही कारण है कि इनके रसोई को लाल बंगला कहा जाता है, लाल बंगला कहा जाता है। पिछले बार प्री में भी आया है cgpsc में, लाल बंगला कहा जाता है। तो इस प्रकार आपका चौखटिया भुंजिया खत्म होता है। छिंदा भुंजिया, इसके बारे में कुछ आ, ऐसा चीज़ नहीं है छिंदा भुंजिया के बारे में, बस चौखटिया भुंजिया के बारे में ये चीज़ याद रखेंगे तो इतना मोर देन सफिशिएंट है। अब इसके बारे में देखते हैं, एक चीज़ है रोग उपचार। इन लोग रोग उपचार, आप, आप इसको लिखेंगे रोग उपचार। रोग का उपचार अपने अंगों को यानी कि शरीर के अंग को आग से दाग कर करते हैं। तो ये तो रहा भुंजिया के बारे में बात, एक चीज़ अलग फैक्ट है, बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में लाल बंगला एक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इस प्रकार हम ख़त्म कर चुके हैं आपके भुंजिया जनजाति, पण्डो जनजाति और उसके पहले जो पांच केंद्र सरकार के द्वारा है वो ख़त्म कर लिए हैं। एक मान्यता भी है पण्डो जनजाति के बारे में, याद रखेंगे, इनके नाम से स्पष्ट हो रहा है, ये महाभारतकालीन पांडवों से अपनी उत्पत्ति मानते हैं, महाभारतकालीन पांडवों से अपनी उत्पत्ति मानते हैं। और भुंजिया जनजाति में कांडा बारा, आपको मैं पढ़ा चुका हूँ ये चीज़, कांडा बारा ये चीज़ मैं पढ़ा चुका हूँ। कांड का अर्थ होता है तीर, यानी कि जो लड़की होती है उनकी उम्र रजोदर्शन उम्र से पहले कांड से उसका विवाह कराया जाता है, यानी कि तीर से उसका विवाह कराया जाता है। इसे कोई कांडाबारा संस्कार कहते हैं, इसको कौमार्य संस्कार के नाम से भी जाना जाता है और इसी को पुष्प विवाह भी कहते हैं। ठीक, तो इस प्रकार आपका विशेष पिछड़ी जनजाति खत्म हो चुकी है। मैं लास्ट में जाते जाते एक फैक्ट लिखाना चाहता हूँ जो कि कमार और अबुझमाड़िया जनजाति को लेकर है। इसके बाद कंप्लीटली ख़त्म हो जाएगा आपको और इसके अलावा अनावश्यक इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो कमार में देखेंगे, कमार में एक लिखेंगे कुरहा, ठीक है, कमार में एक लिखेंगे कुरहा, फिर अबुझमाड़िया में, अबुझमाड़िया में एक लिखेंगे कोसी घोटुल। ये दो चीज़ है बहुत इंपॉर्टेंट है, कोसी घोटुल, ठीक है, कुरहा। प्रत्येक जनजाति की अपनी अपनी परंपरागत जाति पंचायत होती है, ये मैं बता चुका हूँ, ऐसे लग रहा था बट बाद में मैं देखूँ इसको नहीं बताया हूँ मैं। तो कुरहा कमार जनजाति की अपनी परंपरागत जाति पंचायत है, कमार जनजाति की अपनी परंपरागत जाति पंचायत है, उसके प्रमुख को कुरहा कहा जाता है, बस। उसके बाद अबुझमाड़िया हम देखेंगे कोसी घोटुल, यानी कि एक युवक गृह होती है, यंग डार्मेट्री, जो हम आगे पढ़ने ही वाले हैं, ठीक है, हो सकता है अगले क्लास या फिर उसके अगले क्लास में आ ही जाए वो चीज़। तो अगले क्लास में हम पढ़ने वाले युवा, युवा गृह मैं बताऊंगा आपको बहुत अच्छे से। तो प्रत्येक जनजाति की युवा गृह अलग अलग नाम से जानी जाती है। इसी प्रकार अबूझमाड़िया की जो युवा गृह है उसका नाम कोसी घोटुल है। ये घोटुल तो सुने ही होंगे आप, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कोसी घोटुल है उसका नाम, ठीक है। उसके बाद एक चीज़ यहाँ पे याद रखना है, ओरछा।
इसको मेंशन करेंगे। ओरछा आपको याद रखना है, इसे अबूझमाड़ का प्रवेश द्वार कहा जाता है नारायणपुर में। परफेक्ट। तो इस प्रकार आपका खत्म होता है छत्तीसगढ़ के विशेष पिछड़ी जनजाति। बहुत अच्छे से हमने किया है, it will be very beneficial for you और ये फिर मोर देन सफिशिएंट भी है। बहुत अच्छे से हमने ख़त्म कर लिया है। तो रखिए अपना ख्याल और अच्छे से पढ़िए, अच्छे से इसको करिए। हम लोग इसका एक टेस्ट सीरीज भी लेके आने वाले हैं, उसमें बिल्कुल अपना मूल्यांकन कीजिए। Thank you so much.